So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Indian Oil Corporation लिमिटेड की। सो, IOC में अगर देखा जाए तो पिछले कुछ टाइम से गिरावट नज़र आ रही थी, बट अभी अगर देखें तो स्टॉक अच्छे रिटर्न्स देता हुआ हमें नज़र आया है और हमें आगे भी उम्मीद है कि ये स्टॉक अच्छे रिटर्न्स दे सकता है। स्टॉक में अगर देखें तो यहाँ पर कंपनी की ओर से इसके रिजल्ट्स के साथ साथ डिविडेंड का अनाउंसमेंट भी किया गया था। तो यहाँ पर हमें डिविडेंड कब मिल सकता है, आ, क्या कितना डिविडेंड हमें मिलेगा, कई लोगों को नहीं पता है, तो यहाँ पर इस वीडियो में वो भी हम डिस्कस करने वाले हैं और साथ ही इसके लेवल्स को भी हम डिस्कस करेंगे और दो बड़े टारगेट दो बड़ी कंपनी की ओर से दिए जा रहे हैं वो भी हम देखेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो यहाँ पर आप देख सकते हो Indian Oil Corporation लिमिटेड बेहतरीन शेयर्स में से एक है। 90.40 रुपीज़ के अराउंड अगर आप देखोगे तो शेयर हमें क्लोजिंग देता हुआ भी नजर आया है। यहाँ पर 35 पैसे तक की बढ़त भी स्टॉक में हमें देखने को मिल जाती है। 0.39% के बेसिस पे ये शेयर आगे अपनी ग्रोथ कंटिन्यू रख रहा है और हमें उम्मीद है कि ये ग्रोथ आगे भी ऐसी ही रहेगी। और यहाँ पर आप देखो तो पिछले कुछ पाँच दिनों की अगर बात कर ले तो काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेशन स्टॉक में हमें देखने को मिला। यहाँ पर पहले स्टॉक ने इस पर्टिकुलर रेंज का ब्रेकआउट यहाँ पर दिया, उसके बाद स्टॉक ने अच्छे रिटर्न्स दिए। उसके बाद यहाँ पर आप देखो तो स्टॉक्स थोड़ा साइडवेज रहा। साइडवेज रहने के बाद फिर इसने ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देने के बाद शेयर ऊपर गया, फिर नीचे क्यों रहा और अब ये फिर से साइडवेज मोमेंटम बता रहा है। तो यहाँ पर अगर ब्रेकआउट मिलता है तो स्टॉक में अच्छे रिटर्न्स हमें मिल सकते हैं, नहीं तो ये स्टॉक गिरावट कंटिन्यू रख सकता है। अगर यहाँ से ट्रेड लाइन बनाई जाए तो यहाँ पर आप देखोगे तो स्टॉक में हमें इस रेंज पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट भी देखने को मिलता है। इस रेंज को ये फॉलो कर रहा है तो कल का दिन भी इसके लिए पॉजिटिव साबित हो सकता है। यहाँ पर अगर बात करें पिछले पाँच दिनों में तो पिछले पाँच दिनों में अगर आप देखो तो एक रुपये जीरो पाँच पैसे तक स्टॉक अच्छे रिटर्न्स दे चुका है। वन पॉइंट एटीन परसेंट के बेसिस पे ग्रोथ हमें नज़र आ रही है। आगे बढ़ें तो यहाँ पर आप देखो तो पिछले एक महीने में ये शेयर आठ रुपये पच्चीस पैसे तक की एक अच्छी बढ़त यहाँ पर बता चुका है। अच्छी मोमेंटम के साथ स्टॉक में ग्रोथ नज़र आ रही है, आप देख सकते हो। इसे बुलिश सेंटिमेंट भी कहा जाता है और यहाँ पर लग रहा है कि कल भी अगर गिरावट आती है तो इस पर्टिकुलर रेंज पे ज़्यादा बड़ी गिरावट नहीं आएंगी, यहीं पर एक थोड़ा सा सपोर्ट लेगा फिर ऊपर जाएगा, आ, क्योंकि ये जो नीचे की ट्रेड लाइन है काफ़ी हद तक काफ़ी अच्छे तरीके से रिस्पेक्ट दे रहा है इसे और यही से अच्छे मोमेंटम भी हमें नज़र आ सकते हैं। वही अगर बात कर लें लास्ट सिक्स मंथ में तो लास्ट सिक्स मंथ में भी ये शेयर फोर्टीन पॉइंट ट्वेंटी रुपीज़ के अराउंड आप देख सकते हो एक अच्छी ग्रोथ बताता हुआ नज़र आ रहा है। और वही अगर ऊपर से ट्रेड लाइन अगर मैं बना दूँ तो स्टॉक में आपको एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न भी देखने को मिलता है, इसका ही ब्रेकआउट के बाद शेयर अच्छे हाई राइज लगा रहा है। वही बात कर ले वॉल्यूम की तो वॉल्यूम भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। वॉल्यूम में आप देख सकते हो 98 लाख के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें स्टॉक में देखने को मिल रहा है। बिल्कुल यहाँ पर 98 लाख के अराउंड तक का ही ट्रेड वैल्यू ऑलमोस्ट यहाँ पर वन करोड़ के अराउंड भी जा सकता है कल के दिन।
और वही बात कर लें कल की, तो यहाँ पर कल भी हमें लास्ट ट्रेडिंग सीजन की बात कर रहा हूँ तो 98 लाख के अराउंड तक का ही ट्रेड वैल्यू देखने को मिला था। 56 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी हमें देखने को मिला था। और दो बड़े फर्म्स जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर एम के ग्लोबल फाइनेंशियल्स की ओर से भी अब बेहतरीन टारगेट यहाँ पर दिए जा रहे हैं Indian Oil Corporation लिमिटेड में। ये टारगेट की अगर बात कर लें तो यहाँ पर आप देख सकते हो सौ रुपये के अराउंड तक का यहाँ पर टारगेट दिया जा रहा है। एम के ग्लोबल की मैं बात कर रहा हूँ। फिर यहाँ पर आ जाता है प्रभुदास लीलाधर। तो प्रभुदास लीलाधर की भी अगर बात कर ले तो प्रभुदास लीलाधर की ओर से यहाँ पर शेयर में दिया जा रहा है one hundred and twenty five rupees का टारगेट, यानी एक सौ पच्चीस रुपये का टारगेट भी इनकी ओर से कहा जा रहा है। तो कुछ इस तरीके के बेहतरीन टारगेट भी नज़र आ रहे हैं। और कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हम कल के लिए अगर देखें तो यहाँ पर आप देखोगे तो 82 परसेंट लोगों की ओर से शेयर में बाय करने के लिए कहा जा रहा है और 18 परसेंट लोगों की ओर से स्टॉक में यहाँ पर सेल करने के लिए भी कहा जा रहा है। तो यहाँ पे अगर देखें तो कल ज़्यादा लोग पॉजिटिव आपको नज़र आएंगे, तो एक अच्छी चीज़ नज़र आती है। अब बात कर लेते हैं इसके लेवल्स की। लेवल्स में पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर अच्छी चीज़ें हमें नज़र आ रही है, अच्छा पैटर्न हमें नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर देखें स्टॉक ने आज अच्छे रिटर्न्स देने की पूरी कोशिश की, नाइन्टी वन रुपीज़ के अराउंड जाने की कोशिश की, ऑलमोस्ट वन रुपीज़ के अराउंड तक का रिटर्न है आज ही के दिन दे चुका था। बट उसके बाद अगर देखें तो यहाँ से स्टॉक थोड़ा गिरना स्टार्ट हुआ और गिरते गिरते अगर देखा जाए तो नाइन्टी नाइन्टी पॉइंट फोर्टी के अराउंड तक की क्लोजिंग इसने दे दी। यहाँ पर आप देखो तो शेयर ने एक बुलिश पैटर्न साथ ही इसने क्रिएट कर दिया आज क्लोजिंग देते देते। तो इस पैटर्न की अगर बात कर ले तो ऑलमोस्ट यहाँ पर देखा जाए तो नाइन्टी पॉइंट नाइन्टी रुपीज़ के अराउंड तक ही यहाँ पर लेवल से गिरना स्टार्ट हुआ, क्योंकि 91 के अराउंड ऑलमोस्ट ये जा चुका था। और उसके बाद ये गिरता गिरता सीधा 90.25 रुपीज़ के लेवल पे सपोर्ट लेता हुआ हमें नजर आया। फिर 90.50 रुपीज़ के लेवल से आप अगर देखोगे तो शेयर में अगेन एक गिरावट आई और 90.10 के अराउंड तक यहाँ पर आप देखोगे अगेन इसने सपोर्ट लिया। तो साथ ही यहाँ पर आप देखो तो एक फॉलन फ्लैग भी हम कह सकते हैं। साथ ही अगर हम देखें तो यहाँ पर इसे फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न भी कह सकते हैं। कुछ भी कहो यहाँ पर दोनों ही पैटर्न बुलिश होते हैं। और वही अगर देखें तो साथ ही अगर देखा जाए तो इसने कल अगर ब्रेकआउट दिया, इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन को इसने अगर ब्रेक किया तो यहाँ से ग्रोथ कंटिन्यू होगी, काफ़ी बेहतरीन रिटर्न हमें मिल जाएंगे। क्योंकि यहाँ से इस लेवल को भी पॉइंट करके अगर हम ट्रेड लाइन बनाएं तो कहीं ना कहीं आप खुद यहाँ पर देख सकते हो एक सपोर्ट के साथ ही ऊपर जा रहा है। पहले यहाँ पर साइडवेज इसने कंसोलिडेट किया, लेवल का ब्रेकआउट हुआ, बड़ा जंप देखने को मिला। फिर उसके बाद एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न देखने को मिला और इसने इस पर्टिकुलर रेंज पे सपोर्ट लिया। तो प्योर प्राइस एक्शन वर्क कर रहा है, हमें बस प्रोसेस पे ट्रस्ट करना है। और यहाँ पर ए लेवल ब्रेक होता है तो अच्छे टारगेट कल अचीव होने वाले हैं। बुलिश पैटर्न क्रिएट हो रहा है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। और ये काफ़ी टाइम तक इसने कंसोलिडेट भी किया। यहाँ पर अगर ट्रेड लाइन बनाऊँ तो बिल्कुल आपको देखने को मिल जाएगा सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न हम कह सकते हैं, उसका ब्रेकआउट के बाद सस्टेन करके ऊपर जा रहा है, ऐसा भी हम मान सकते हैं।
और बड़े टाइम फ्रेम पर थर्टी मिनट के चार्ट फ्रेम पर ही हम डिस्कस कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे पहले भी कुछ इस तरीके के पैटर्न्स क्रिएट हुए थे, जैसा पैटर्न यहाँ पर क्रिएट हो रहा है, बिल्कुल आप खुद ही देख सकते हो। और यहाँ पर अगर देखें तो इसे हम pole and flag type pattern भी कह सकते हैं। ब्रेकआउट के बाद थोड़ा साइडवेज, फिर एक pole and flag type pattern, फिर ऊपर की ओर ब्रेकआउट मिलता है। तो काफ़ी अच्छे जंप हमें देखने को मिल सकते हैं, काफ़ी अच्छी रैली स्टॉक में हमें देखने को मिल सकती है। तो बिल्कुल हम वेट कर रहे हैं एक प्रॉपर रैली का। और बड़े टाइम फ्रेम पर खुद आप देख सकते हो काफ़ी बड़े लेवल से शेयर में एक गाड़ी बड़ी गिरावट आई और गिरावट के बाद इसने अगेन यहाँ पर एक सपोर्ट लिया था एटी फाइव रुपीज़ के अराउंड। एटी फाइव के लेवल से सीधा ये नाइन्टी के अराउंड चले गया, फिर एक pole and flag type pattern, फिर वही रैली यहाँ से मैं नज़र आ रही है। तो ये मैं कंफर्मेशंस के लिए काफ़ी कुछ चीज़ें हैं जो ये डिस्कस कर रहा हूँ। और वही अगर देखें तो बिल्कुल यहाँ पर कंसोलिडेशन, फिर यहाँ पर बिल्कुल एक अच्छी प्रोसेस यहाँ पर फॉलो करता है ये। और बड़े टाइम फ्रेम पर एक चीज़ मैं बता देता हूँ कि नाइन्टी थ्री रुपीज़ का टारगेट आपको रखना है, क्योंकि एटलीस्ट है नाइन्टी थ्री के अराउंड तो जाने की कोशिश करेगा ही करेगा, क्योंकि अभी भी इस पर्टिकुलर रेंज के अराउंड ही घूम रहा है। इस लेवल से काफ़ी बड़ी गिरावट आई थी, अभी भी इसी लेवल पे घूम रहा है। तो ये लेवल ब्रेक होना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर आप देखो cup and handle type pattern भी बना था और यही से स्टॉक ऊपर जाने की तैयारी में है, तो बड़े लेवल अचीव हो गया। बात करते हैं डिविडेंड की, तो बोर्ड ने अपने रिजल्ट्स के साथ साथ यहाँ पर डिविडेंड का अनाउंसमेंट भी किया गया था। और यहाँ पर दस रुपये की फेस वैल्यू के साथ तीन रुपये पर इक्विटी शेयर का यहाँ पर डिविडेंड कंपनी की ओर से दिया जाना है। और अभी अगर देखें तो जब कंपनी की एनुअल जनरल मीटिंग होगी यानी एजीएम, तब यहाँ पर अनाउंसमेंट किया जाएगा कि डिविडेंड की एग्जिट क्या होगी, शेयर होल्डर से यहाँ पर कंसल्ट किया जाएगा। तो कुछ इस तरीके की चीज़ें यहाँ पर होने वाली। आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना। Thank you.